जासी की थाना लहचूरा के ग्राम इटायल में चार दिन पूर्व ही मारपीड के बाद एक युवक लापता हो गया माया पतनी करन आरे निवासी ग्राम इटायल ने छे दतकारी मौरानीपुर के लिए प्रातना पत्र में बताया पंदरा फर्विरी को मेरे पती करन आरे साम छे वजे घर से निकले थे गाओ के दो लोगों ने उन्हें पकल कर गालिया देते हुए घर में बंधग बना कर मारपीड की एवं उनका मुबाइल छीन लिया उसे दिन से मेरे पती लापता हैं प्रातना पत्र में छे दतकारी से कारवाही की मांग की गई छे दतकारी मनी सोनकर ने बताया उक्त प्रातना पत्र पर थाना देश लहचूरा को सेगर कारवाही करने के निर्देश दिये गए और इनको बंदक की और माल पिट की मबाल भी छुडा ली जा और इनको वीडियो भी बनाई हम इनके पास गए हमनी पंद्दच जी चलो गलती हो गई उस पर माप कर दू पंद्दच जी बोले बेटा गलती तो हो गई ठीक है अगे ले तुमारा भाई गाउं में नहीं रह पाएगा और चाह 6 लाग तो हम रुपे उनके लिए निचाव हमने कई दे हम लगा सकते हैं और हमने जहां से भी कर रवाई कर ली हमने महु भी पूरी बांद ली इन हमने इतनी कह के साब हम अपने घर लोटे आए फिर दुबारा हमने उनके पास नहीं गए अभी तक हमारा भाई पापोस नहीं आया गए बाई का करन है क्या नाम है माया महां की नवाती हो इटाल की इस थाले के नाचुरा जो है रास्ती से चले जा रहा है थी कौन चला है आदमी है करन रास्ती से चले खेच के घर में वेरा पंड़त ने लखन महराज सुनील महराज फंड मार पीट कर इबांद के डारा घर में हम नहीं थी बांद के नहीं घर में डाल लोग अब जब से पता नहीं है कहा है स्थाने में सुझना दी वीडियो बनाई साब उन्हें वाला नंबर हो नहीं की को आशे साब कुछ किया उन्हें नहीं किया कोई कारवाई किये थाने थाने उन्हें जा करी कि साम के हम प्लस भेजें कि अब आरहा है कि वह पत्नी करंद आर्या की रहने वाली है जिनको दरा बताएगे उनके पती जो है पंदरा तारिक से जो है गर नहीं लोटे हैं और कुछ लोगों पर नहीं अनारोप लगाये हुआ है समन्द में थाने लाचुरा में जो है थाने दार को अबद निर्देशित करा गया तुरुन जांच करके ततकाल कारवाई करने के लिए और जो जानकारी मिलेगे उसके अधार पर अगरिंगे दिक कर भी ददकाल करी जाएगे